Hello everyone, how are you all? Welcome to my YouTube channel Edusquadz. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि हाँ, आप यूज कर सकते हो अपने डिजिटल पैनल के साथ आपका अपना मोबाइल फोन, या आईफोन से कंफ्यूज मत होना, बेसिक फोन से भी काम चल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ये मोबाइल फोन वाला सिस्टम क्यों बताने वाला हूं, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ चाहते हैं कि आप वो पैनल पे पढ़ा ले, बट उनके साथ प्रॉब्लम है कि उनके पास एक अच्छा मोबाइल है या फिर उन्हें मोबाइल भी लेना है प्लस उनको कैमरा भी लेना है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मोबाइल ले लो अभी तो फिलहाल, और उसके साथ में अच्छा खासा वीडियो पैनल से रिकॉर्ड कर सकते हो। इसीलिए मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूं। तो देखिए याद रखिएगा कि इस टॉपिक पे हम लोग क्या बात करने वाले हैं कि आपको कैसा, कौन सा मोबाइल लेना है, कौन सा मोबाइल आपके लिए सही रहेगा। दूसरा, आपको मोबाइल के अंदर सेटिंग कैसी करनी है। तीसरा कि आपको लाइटिंग सेटअप कैसे करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और चौथा मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपको पैनल कौन सा लेना है। तो पैनल तो आप हमें कॉल करिएगा, हम आपको पैनल बताएंगे, बेस्ट प्राइस बताएंगे, हर एक चीज आपको बताएंगे, इसके लिए आप बेफिक्र रहिएगा। हाँ, तो अभी हम चलते हैं, सबसे पहले ये देखते हैं कि आपको मोबाइल कौन सा लेना है। दोस्तों अगर आपके पास ऑलरेडी एक अच्छा मोबाइल है तो देखिएगा, उससे आपको मैं बता दूंगा कि उसमें कैसे सेटिंग करनी है। बट अगर आप एक नया मोबाइल लेने का प्लान कर रहे हो तो मोबाइल कौन सा लेना है इस विषय पे हम बात कर लेते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप पैनल के साथ में, अपने इस पैनल के साथ में मोबाइल से रिकॉर्डिंग करेंगे तो आउटपुट कैसा आएगा। तो मैं आपको बताऊं, आउटपुट अभी आप जो देख रहे हो वैसा ही आएगा। वॉइस कैसी आएगी तो आप अभी मेरे इस माइक में जो आउटपुट आ रहा है वैसी की वैसी ही वॉइस आएगी। तो अभी जो मैं शूट कर रहा हूं अपने ही मोबाइल से शूट कर रहा हूं और उस मोबाइल की कीमत है बीस हजार रुपए। और ये मोबाइल बीस हजार रुपए का भी शायद इसलिए है क्योंकि इसमें मैंने जो स्पेस है वो ज्यादा लिया हुआ है। आप कम स्पेस का लोगे तो भी काम चल जाएगा, बट यूजुअली अगर आप मोबाइल को as a recording device use करने वाले हो तो स्पेस की रिक्वायरमेंट भी आपको हमेशा रहेगी। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि आपको मोबाइल कौन सा लेना है, ये, ये समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए मोबाइल आपको कौन सा लेना है, तो इस बात का ध्यान रखना कि जो मोबाइल मेरे ख्याल से टेन के से ऊपर की रेंज में होता है उसमें आपको कैमरा अच्छी क्वालिटी का मिल ही जाता है। प्लस आपको मोबाइल के अंदर वीडियो प्रो मोड, हाँ जी, ये होना चाहिए, जिससे आप, या फिर इसे हम बात करें वीडियो के अंदर मैनुअल सेटिंग का ऑप्शन होना चाहिए। अगर आपके मोबाइल में मैनुअल सेटिंग का ऑप्शन है तो डेफिनेटली आप बहुत सारी चीजें उसमें सेटिंग कर सकते हैं, स्पेशली ब्राइटनेस बढ़ाना, अपर्चर बढ़ाना। तो मैं आपको लेके चलता हूं अपने मोबाइल पर और उस मोबाइल पर आपको दिखाता हूं कि क्या-क्या सेटिंग हमने किस तरीके से की है। तो मैं अभी रिक्वेस्ट करूंगा कि आ, मेरी टीम से कोई प्लेयर यहाँ पे आ जाए और मैं चले जाता हूं उस पार, ताकि मैं उनको सेटिंग करके दिखा पाऊं। तो देखिए यहाँ पर कैमरा हमने स्टार्ट कर दिया। यूजुअली कैमरा स्टार्ट करोगे तो आप वीडियो मोड पे जाओगे तो इस तरीके से प्रॉपर ये दिखता है, बट आपको यहाँ पर नहीं जाना है, आपको जाना है मोर ऑप्शन पे। और मोर ऑप्शन पे जाने के बाद में यहाँ पर ये सैमसंग का मोबाइल है, इसमें प्रो वीडियो मोड ऑन है। अब प्रो वीडियो मोड की खासियत क्या होती है मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ पे सारे देखिए आप देख रहे हो ना, स्पीड, आईएसओ और ये सब चीजें आपको यहाँ पे दिखती है। तो सबसे पहले आपको ये स्पीड, शटर स्पीड कहते हैं, शटर स्पीड पे आपको जाना है। शटर स्पीड को कोशिश करिएगा कि इसको आप 50 पे ही रखें। तो शटर स्पीड आपको कर लेना है आपकी 50, है ना। अब आप 50, जब शटर स्पीड 50 करेंगे, ये शटर स्पीड 50 हो गई। इसके बाद में आपको जाना है आईएसओ पे। अब आईएसओ पे जाएंगे तो आपको इसकी ब्राइटनेस थोड़ी कम करनी है, नॉर्मली जो जैसी यूजुअली होती है, तो थोड़ी सी ब्राइटनेस आप कर दीजिए कम, है ना। अब उसके बाद में आपको जाना है व्हाइट बैलेंस पे, तो व्हाइट बैलेंस ऑप्शन पे गए और यहाँ पर जैसे सामने साक्षी मैडम खड़े हैं तो इनकी स्किन टोन के अकॉर्डिंग आप कोशिश करिएगा कि जो आपकी आंखों से दिख रहा है वही चीज यहाँ पे दिखे, तो आपका व्हाइट बैलेंस और भी अच्छे से वर्क करेगा। तो मैं यहाँ पे मेरा नॉर्मल सा व्हाइट बैलेंस में ऐसा रख देता हूँ, ये इतना normal balance, white white balance इतना हो गया। अब उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको कोशिश करना है आपका जो ये ट्राइपॉड है ये ज्यादा दूर ना हो, और इसके बाद आपको हल्का सा जूम करना है, बहुत ज्यादा जूम नहीं करना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप बहुत ज्यादा जूम करेंगे तो आपकी जो वीडियो की क्वालिटी है वो खराब हो जाएगी। तो बेसिकली हमने क्या किया, ये चीज करा। देखिए अब इसके बाद में फोकस पे आपको एक ध्यान रखना है। तो फोकस के लिए आप क्या करेंगे, तो फोकस पे जाएंगे और फोकस पे जाने के बाद में यहां पर आप क्लिक करेंगे और जैसे अभी साक्षी मैडम के फेस को मुझे फोकस करना है तो यहां पर मैं होल्ड करके रखूंगा, यहां पे मैं होल्ड करके रखूंगा और इसको मैं कर दूंगा लॉक। तो अब इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे साक्षी मैडम थोड़ा सा मूवमेंट करिए, इस साइड से पूरा जो भी मूवमेंट करेंगे आप, तो ये फोकस ऑलरेडी एक प्रॉपरली फोकस रहेगा। आप पीछे कुछ बोर्ड पे लिखिए प्लीज। तो अब जब मैडम बोर्ड पे भी प्रॉपर लिखेंगे, कुछ कलर चेंज करके एक बार लिखिएगा, तो देखिए अगर रेड कलर से लिख रहे हैं तो यहाँ पे कलर भी पूरा प्रॉपरली रेड आ रहा है। इसके बाद में जस्ट आपको करना है स्टार्ट रिकॉर्डिंग, और स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके आप प्रॉपरली रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये जो सेटिंग आपने देखी, इससे ये तो प्रूव हो गया कि भाई साहब आप अपने मोबाइल से डिजिटल पैनल पे पढ़ा सकते हो। और इस मोबाइल और लैपटॉप की ताकत को समझिए। मैं आपको अभी भी कहता हूं, अगर आप अभी तक ऑनलाइन कोचिंग बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं हुए हो, उतरे नहीं हो, तो आज ही उतर जाओ। मैं आपको एक ही ऐप रिकमेंड करूंगा अपने ऑनलाइन कोर्स को सेल करने के लिए, आप क्लास प्लस की एप्लीकेशन ले लो। इस एप्लीकेशन पे आपको हर वो चीज, अपने Online Courses, आपकी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, आपके स्टूडेंट्स के लिए बैच मैनेजमेंट, आपको लाइव मोबाइल से जाने की फ्रीडम, आपको मोबाइल से अपने स्टूडेंट से कम्युनिकेट करने की फ्रीडम, हर वो चीज। मेरा ये मानना है कि क्लास प्लस पे छोटे क्रिएटर से लेके इंडिया के बड़े से बड़े क्रिएटर्स है।
इवन मैं मेरे कोर्सेज भी जल्दी क्लास प्लस पे लॉन्च करने वाला हूं, तो आपको भी कहूंगा कि अगर आपको आपका ऑनलाइन ऐप बनाना है तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन बना के देगी। अच्छा, हमारे थ्रू क्लास प्लस की एप्लीकेशन लेने से फायदा ये होगा कि उस एप्लीकेशन को सही तरीके से यूज करने के साथ साथ वहां पर सपोर्ट सिस्टम पूरा हमारा होगा, एज वेल एज हम लोग आपके ग्रोथ पार्टनर के रूप में बनेंगे और आपकी कोचिंग में सही तरीके से कंटेंट अपलोडिंग से लेके उसकी मार्केटिंग तक हम लोग हेल्प करेंगे। तो ये मेरा प्रॉमिस है। अब चलते हैं इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। यहां पर अगर आपके मोबाइल में प्रो मोड और मैनुअल मोड नहीं है तो एक एप्लीकेशन ओपन कैमरा, ओपन कैमरा नाम की एप्लीकेशन है, आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी है और उस एप्लीकेशन से रिलेटेड जो भी सेटिंग आपको करनी है, मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो में डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है, तो आप उससे भी कर सकते हो। देखिएगा, कोशिश करिएगा अपने आप को बहुत ज्यादा ब्राइट ना करें। यूजुअली क्रिएटर्स क्या करते हैं, अपनी, अपने आप को बहुत ज्यादा सफेद सफेद सा ब्राइटनेस बढ़ा देते हैं, बड़ी ऑड लगती है। रियलिस्टिक रहना बहुत इंपॉर्टेंट है कैमरा में। जो आंखों को दिख रहा है कोशिश वही करिए वो कैमरा देख पाए। कैमरा वो सब कुछ देखता है, बस आप वो कलर कॉम्बिनेशन चेंज कर करके ना, फिल्टर लगा लगा के, जो इंस्टाग्राम पे फिल्टर लग जाते हैं ना, इंस्टाग्राम पे फिल्टर लग के जो थोड़ा सा और अपने आप को फेस, फेस को ग्लो कर लेते हैं, वो मत करिएगा। वीडियो के सेक्शन में बड़ा ऑड लगता है। इंस्टाग्राम की बात निकली है तो अगर आप मुझसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, मुझसे जुड़ना चाहते हैं, तो एड्यूज अंडरस्कोर आकाश मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, वहां पर आप मुझसे बिल्कुल जुड़ सकते हैं, रूबरू हो सकते हैं। इसके अलावा मुझे नहीं लगता और कोई सेटिंग की जरूरत होगी। आपको सिंपल सा एक ट्राइपॉड लगेगा, साइड में अगर आपको लाइटिंग लगानी है तो ये इस टाइप की रिंग लाइट दोनों साइड, एक इस साइड एक इस साइड हो सके तो सिंपल सी लाइट आप नीचे की तरफ लगा दो, वो एक पैनल की लाइट होगी, आपको साइड में स्क्रीन पे उसकी इमेजेस बन जाएगी। मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। दो रिंग लाइट आपको साइड में लगानी है और एक नीचे से पैनल की लाइट लगानी है। आपकी इतनी लाइट में आपका काम हो जाएगा। और ज्यादा लाइट लगानी तो ऊपर भी लाइट लगा सकते हो, बट इनिशियल है, थोड़ा सा खर्चा बहुत ज्यादा ना करो। पैनल पे ऑलरेडी आप खर्चा कर चुके होंगे और अगर आपको पैनल लेना है तो आप मुझे ये स्क्रीन पे कॉल कर ही सकते हो। मैं आपको हर कंपनी के पैनल बेस्ट से बेस्ट रेट में दिलाने की पूरी कोशिश करूंगा। रेट ही मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि उसकी सर्विस, सर्विस आप हमसे लोगे तो एक अलग इंपैक्ट होगा। हम जो चीज आपकी मैंने ऐप के लिए कमिटमेंट करा है वही चीज मैं पैनल के लिए कमिटमेंट करूंगा कि मेरी टीम पूरा हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम आपकी रिजॉल्व करेगी। अभी तक वीडियो हमने मोबाइल से ही रिकॉर्ड करा, मुझे पता है अगर मैं बताता नहीं तो शायद आप लोग समझ भी नहीं पाते कि ये वीडियो पूरा का पूरा रिकॉर्ड एक मोबाइल फोन से हुआ है। इस वीडियो में जो जो गैजेट्स मैंने यूज करे हैं वो सारी की सारी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके बाय कर सकते हैं। आशा करता हूं आपको मेरा काम पसंद आ रहा है। जल्द ही इस चैनल पर मैं इंटरव्यू सीरीज लेकर आ रहा हूं और उस समय भी आपका इसी तरीके से प्यार और सपोर्ट लगेगा। अगर आपने यहाँ तक के वीडियो को देखा है तो कमेंट कर कर जरूर बताइएगा, क्योंकि आप सीरियस है आपके काम को लेकर। Thank you so much for watching.